इस लेक्चर में हम देखेंगे थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज़, ठीक है। तो thermodynamics की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं ये दो टाइप की है, एक है आपकी Extensive properties, एक है आपकी Intensive properties. देखिए Extensive properties क्या होंगी, वो प्रॉपर्टी होंगी जो डिपेंड करेगी quantity of matter, depends on the quantity of matter present in the system. मतलब जो भी सिस्टम आपको दिया गया है उनमें जो भी मैटर अवेलेबल है उसकी क्वांटिटी पे अगर वो डिपेंड करती है, मतलब अगर आपने उसकी क्वांटिटी को चेंज किया और वो प्रॉपर्टी भी अगर चेंज हो गई तो वो आएगी आपकी Extensive प्रॉपर्टी में। और नेक्स्ट है आपका Intensive प्रॉपर्टी। Intensive से आप देखो, Intensive से इसका जो I N है इससे दिमाग में रख सकते हैं इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो Intensive मतलब इंडिपेंडेंट, तो ये जो क्वांटिटी होगी मैटर की उससे इंडिपेंडेंट होंगी, वो प्रॉपर्टी होंगी आपकी Intensive. तो याद करने का तरीका आप इस तरीके से सोच सकते हैं कि Intensive में I N आ रहा है और इंडिपेंडेंट में भी I N आ रहा है, तो Intensive हमेशा इंडिपेंडेंट होंगी और बाकी बची हुई Extensive आपकी डिपेंडेंट होंगी, ठीक है। अब देखते हैं ये क्वांटिटीज। जैसे पहले हम बात करने वाले हैं Extensive, तो मैंने बताया Extensive क्या करेंगी, डिपेंड करेंगी, डिपेंड करेंगी ये, ठीक है। तो अगर हम मोल, अगर हम वॉल्यूम की बात करते हैं तो मान लीजिए आपने 10 लीटर वाटर लिया है, ठीक है, 10 लीटर वाटर लिया है और आपने इसको डिवाइड कर दिया है दो पार्ट्स में, मान लीजिए हाफ आप दो, दो पार्ट्स में आपने डिवाइड कर दिया है, तो अब वॉल्यूम जो 10 लीटर था अब वो फाइव फाइव लीटर रह गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, चेंज हो गया। तो वॉल्यूम आपका क्या है, Extensive, क्योंकि ये क्वांटिटी पे डिपेंड कर रहा है। Next number of mole, mole क्या होता है, मोल होता है mass upon molecular weight. Molecular weight तो कांस्टेंट होता है किसी भी क्वांटिटी का, लेकिन उसका जो मास है उस पर डिपेंड करेगा, मतलब आपके नंबर ऑफ मोल्स भी क्वांटिटी पे डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट मास, मास तो क्वांटिटी पे डिपेंड करेगा ही, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। अब नेक्स्ट पॉइंट आपका ये है कि जितने भी टाइप की आपकी एनर्जीज होंगी, जितने भी टाइप की आपकी एनर्जीज होंगी, जैसे ई बराबर एम सी स्क्वायर होता है, आइंस्टीन लॉ, ठीक है, तो ई प्रोपोर्शनल टू एम, तो हम इस तरीके से ये सोच सकते हैं कि आपकी जो भी एनर्जी होंगी वो मास पे डिपेंड करेंगी। तो जितनी भी एनर्जी अभी इसमें आने वाली है वो सारी की सारी एनर्जी आपकी किस में आएंगी, Extensive प्रॉपर्टी में आएंगी। जैसे पहले एनर्जी, ये तो नॉर्मल लिखा हुआ है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इंटरनल एनर्जी, ठीक है। तो देखिए कोई भी अगर सिस्टम है, कोई भी सिस्टम है जिसमें मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं, वो मॉलिक्यूल्स की अपनी एक रोटेशनल एनर्जी होगी, वाइब्रेशन एनर्जी होगी। तो ये सारी एनर्जी को समराइज करके, ऑल एनर्जीज को सम करके जो एनर्जी बनती है वो होती है सिस्टम की इंटरनल एनर्जी। तो अगर आप मॉलिक्यूल्स को डिवाइड कर देंगे या इसके वॉल्यूम को चेंज करेंगे या इसका क्वांटिटी को चेंज कर देंगे तो उसकी इंटरनल एनर्जी भी चेंज हो जाएगी, क्योंकि उनके रोटेशनल मॉलिक्यूल्स की एनर्जी और वाइब्रेशन की एनर्जी भी इफेक्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या निकला कि इंटरनल एनर्जी आपकी जो है वो Extensive है, क्योंकि ये क्वांटिटी पे डिपेंड करेगी।
ठीक है, तो आपका क्या क्लियर हुआ, पहला एनर्जी क्लियर हुआ ई बराबर एम सी स्क्वायर से, आपका इंटरनल एनर्जी क्लियर हो गया। उसके अलावा आपकी free energy, entropy, enthalpy, heat capacity और वर्क, ये सारी की सारी एक टाइप की क्या होती है, हीट। हीट मतलब एक टाइप का क्या है, ये भी एनर्जी। ठीक है, मान लीजिए उसी एनर्जी को आपने कांस्टेंट वॉल्यूम पे लिया तो आपने उसे बोल दिया इंटरनल एनर्जी, अगर प्रेशर कांस्टेंट ले लिया तो आपकी हो गई इंथैल्पी। ठीक है, और उसी तरीके से आपका क्या होता है, एंट्रोपी। हीट कैपेसिटी आपकी होती है सीपी और सीवी, ये भी कांस्टेंट प्रेशर और वॉल्यूम की वजह से अलग-अलग टाइप की हीट होती है। लेकिन ये सारी की सारी आपकी क्या है, एनर्जीज हैं, और एनर्जी ही सारी की सारी Extensive में आएंगी जब तक कोई स्पेशल टर्म नहीं दे दिया जाता। मतलब अगर वो ये ना बोल दे मोलर, मोलर शब्द अगर वो ना दे, स्पेसिफिक वर्ड ना यूज करे, तो वो सारी एनर्जी आपकी Extensive में आ जाएंगी। ठीक है, तो अब हम देखते हैं आपकी Intensive. Intensive में देखिए वॉल्यूम मैंने आपको बताया Extensive है, लेकिन उसने क्या यूज कर दिया, मोलर वॉल्यूम। मतलब जो सब्सटेंस है आ, उसने उसकी जो एक मोल के लिए फिक्स कर दिया, तो सिंस उसकी क्वांटिटी एक मोल फिक्स हो गई, तो अब ये क्या हो गया आपका Extensive, क्योंकि अब ये एक मोल है, सॉरी Intensive. ठीक है, नेक्स्ट है आपकी डेंसिटी। तो देखिए डेंसिटी आप ऐसे दिमाग में रख सकते हैं कि वाटर है, वाटर आप चाहे 10 लीटर हो, एक लेम, एक एम एल लो, 100 एम एल लो, आप कितना भी वाटर लो उसकी डेंसिटी फिक्स होती है, क्योंकि ये पर्टिकुलर, अ, वेरिएबल्स को दिमाग में रखते हुए इसको कैलकुलेट किया जाता है। तो जो भी लिक्विड्स होते हैं या जो भी, अ, सब्सटेंस होते हैं उनकी डेंसिटी हमेशा मतलब कांस्टेंट रहती है। ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये भी आपका कांस्टेंट होता है। जैसे वाटर है, वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आप कितना ही वाटर लीजिए कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, विस्कोसिटी, जैसे आप चाहे ग्लिसरीन या फिर हनी, किसी को भी माइंड में रख लीजिए, आप उसको कितने भी पार्ट में डिवाइड कर दो, उसका जो विस्कस नेचर है वो चेंज नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आपने हनी को अगर दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया तो हनी पतला हो जाएगा, नहीं, वो उतना ही विस्कस रहेगा। डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, जैसे वाटर का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना होता है, 80.4 समथिंग, तो वाटर आप कितना भी लो उसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट चेंज नहीं होगा, ये भी एक फिक्स क्वांटिटी है। मोलर इंथैल्पी, मैंने आपको बताया कि इंथैल्पी एक एनर्जी है और ये Extensive है, लेकिन यहाँ पे मोलर शब्द यूज कर लिया तो ये Intensive हो गई। ठीक है, ऐसे ही मोलर इंट्रोपी, इंट्रोपी तो आपकी Extensive है, लेकिन मोलर, मोलर शब्द लग गया मतलब एक मोल के लिए, तो ये आपकी Intensive हो गई। केमिकल पोटेंशियल, केमिकल पोटेंशियल क्या होता है, Gibbs free energy per mole, मतलब इसमें भी क्या बोल दिया उसने, पर मोल, पर मोल बोल दिया मतलब क्वांटिटी फिक्स कर दी, तो ये भी आपकी कैसी हो गई, Intensive.
स्पेसिफिक हीट, देखिए ये एक फॉर्मूला जैसे देखा था Q बराबर एम सी डेल्टा टी, यहाँ पे जो C होता था तो Q upon M delta T, मतलब अगर एक के जी का कोई सब्सटेंस लें तो उसमें जो हीट चेंज होगा एक डिग्री सेल्सियस या एक केल्विन टेम्परेचर के चेंज करने पे जो भी उसमें हीट में चेंज होगा वो होगी होगी उसकी स्पेसिफिक हीट। तो स्पेसिफिक हीट में क्या हो गया, एम कांस्टेंट हो गया, तो ये भी आपकी Intensive हो गई। बाकी प्रेशर तो जानते ही हैं, प्रेशर तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो Intensive है ही, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट भी Intensive है, ये सबको पता है, और टेम्परेचर भी Intensive है। तो ये सारी की सारी बुल प्रॉपर्टीज हैं जो वो Intensive हैं, ठीक है। So thank you very much.